Hello doctors, welcome to MEDICOSWAMI and another session of NATRUM MURIATICUM PART 2. In the previous video of NATRUM MURIATICUM Part 1, we have discussed up to the guiding symptoms. Now let us continue the remedy. तो NATRUM MUR के माइंड को समझते हैं। अगर आपको किसी भी रेमेडी का मेंटल समझ में आ जाता है तो आपके लिए ये बहुत ईजी हो जाता है उस मेडिसिन को प्रिस्क्राइब करना। mental symptoms NATRUM MUR के बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। NATRUM MUR के पेशेंट को एक फियर होता है, भीड़ में डर लगता है, भूत से डर लगता है, लोगों से डर लगता है, हर चीज़ से वो डर लगता है और छोटी छोटी सी चीज़ों पर वो एकदम से चमक जाता है। NATRUM MUR का पेशेंट सैड होता है, डिप्रेशन में रहता है, ना तो किसी से बात करना चाहता है, ना तो किसी के साथ रहना चाहता है। कॉन्वर्सेशन उसे किसी भी टॉपिक पर पसंद आती ही नहीं है। स्लीप में हमेशा कुछ ना कुछ सपने चलते रहते हैं जिसकी वजह से उसकी जो स्लीप रहती है वो डिस्टर्ब्ड रहती है। Music पसंद नहीं, कहीं आना जाना पसंद नहीं, किसी के साथ बैठना पसंद नहीं, NATRUM MUR को कुछ पसंद नहीं है। उसे सिर्फ अकेला रहना पसंद है। दूसरों की complaints को वो बहुत अच्छे से सुन लेगा। एज लाइक सॉल्ट है, सॉल्ट की एक बहुत अच्छी पावर है कि वो वाटर को होल्ड कर कर रखता है। सेम NATRUM MUR का जो पेशेंट होता है वो हर किसी के सिम्टम्स को खुद में संजो के रख लेगा, हर किसी को सुन लेगा और उसके बाद में उसे लगेगा कि अरे ये क्या हुआ, मैंने उसको इतने अच्छे आइडियाज दे दिए, उसकी इतनी सारी complaints पर मैं खुद के साथ ऐसा क्यों नहीं कर पाती हूँ या कर पाता हूँ, मैंने उसके साथ ऐसा कैसे कर दिया, इतने अच्छे से कैसे उस प्रॉब्लम में डील कर लिया। लेकिन वो कभी भी अपनी सफरिंग्स, अपनी फीलिंग्स, अपनी प्रॉब्लम्स को किसी के सामने शेयर नहीं करेगा। तो ये सबसे अच्छा वाला जो पॉइंट है मेंटल्स में NATRUM MUR का है कि वो हर किसी की बात को सुन लेगा। Like salt, it has capacity to hold others problems but will never ever share his और her problem with anyone else. इसके बाद इसके अलाइनमेंट्स फ्रॉम देखेंगे हम तो फियर है, सप्रेस्ड है, कोई भी चीज़ सप्रेशन है, सप्रेशन ऑफ थॉट की वजह से भी उसे बहुत सारी complaints हो सकती है फिजिकल प्लेन पर, मेंटल प्लेन पर, किसी भी प्लेन पर। अब जैसे हम लोग आगे जाएंगे तो लास्ट टॉपिक उससे पहले आता है particulars. तो पर्टिकुलरली NATRUM MUR काम करता है जीआईटी पर, रेस्पिरेटरी सिस्टम पर, फीमेल मेंस्ट्रुअल सिम्टम पर, एस्थमा पर, मैनिंजाइटिस, गोनोरिया, ये सारी चीज़ों पर NATRUM MUR बहुत अच्छे से वर्क करती है। अब जनरल modalities देखेंगे तो एग्रावेशन होता है डैम्प बेसमेंट में, डैम्प वेदर में, रेस्ट से, लाइंग डाउन से और music से। एमलियोरेशन होता है ड्राई वेदर में, और चेंजिंग पोजीशन में। इसके साथ साथ हम लोग NATRUM MUR की कुछ ऐसी mental symptoms या कुछ ऐसी चीज़ें देखेंगे जिससे NATRUM MUR को पहचानना और आसान हो जाएगा। NATRUM MUR के पेशेंट को Desire होती है सॉल्ट की और राइस की। राइस की Desire NATRUM MUR में इतनी ज़्यादा होती है कि उसे लगता है कि खाने में डेली एक दो बार तो होना ही चाहिए। इनसिक्योरिटी रहती है, कहीं जा रहे हो पूरा रूम लॉक कर दिया, उसके बाद भी NATRUM MUR patient will be like wait for a second, I will be back in minutes. जब तक कि एक पूरा सर्च वो घर में नहीं कर लेगा कि गैस ऑफ किया है या नहीं, लाइट ऑफ की है या नहीं, फैन ऑफ किया है, गेट को लॉक लगाया है, तो बार बार चेक करेगा। तो ये इनसिक्योरिटी शो करता है NATRUM MUR की। Third point is NATRUM MUR का सोरनेस। वो सॉल्ट इतना ज़्यादा लेता है कि उसके डिस्चार्जेस, उसके सिक्रीशन, एक्सक्रीशन सब कुछ सोर होता है। He always checks and cross checks for the things which have been done in the past and have been correctly done. Yet he cross checks for everything. NATRUM MUR का एक मेंटल सिम्टम है जो उसे अपने आप में एक यूनिक बनाता है, that NATRUM MUR patient not to hurt and not want to anyone hurt him, कि वो ये भी नहीं चाहेगा कि मैं किसी को हर्ट करूं और ना ये कि कोई मुझे हर्ट करे। NATRUM MUR की अगर गर्ल आपके साथ रिलेशनशिप में है, वो बहुत अच्छे से उस रिश्ते को निभाएगी और कभी भी आपको हर्ट नहीं करेगी, लेकिन at the same point she also don't want to get hurted. लेकिन एक लेवल ऐसा आएगा जहां NATRUM MUR की फीमेल बोल देगी कि बस अब कुछ नहीं हो सकता, विद इन सेकेंड्स और within few minutes she will broke up the relationship and move on. NATRUM MUR के लिए एक बहुत अच्छा वर्ड यूज किया है, that is sympathetic ear. हर किसी की प्रॉब्लम को वो सुन करके अपने आप में रख लेगी। NATRUM MUR का जो बच्चा होता है वो वेरी सेंसिटिव टू डिसहारमोनी होता है। अगर उसके मम्मी पापा के बीच में कोई भी फाइट चल रहा है, वो एट the time react नहीं करेगा, लेकिन अंदर ही अंदर सप्रेशन की वजह से उसके अंदर कोई भी प्लेन पर मेंटल, फिजिकल, पैथोलॉजिकल किसी भी प्लेन पर डिसीज ऑकर हो सकती है। NATRUM MUR एक हिस्टेरिकल रेमेडी है, top most hysterical remedy compare की जाती है इग्नेशिया के साथ में। NATRUM MUR का एक और बहुत यूनिक सिम्टम है कि NATRUM MUR urine या स्टूल पास नहीं कर सकता है किसी की भी प्रेजेंस में। पब्लिक टॉयलेट्स जहां तक होगा वो लोग अवॉइड करेंगे। NATRUM MUR को क्लॉस्ट्रोफोबिया होता है, क्लोज स्पेसेस से डर लगता है, बंद कमरे, ऊंची जगह, अंधेरा रास्ता, वहां पर NATRUM MUR जाना अवॉइड करेगा। नेक्स्ट, NATRUM MUR को कुछ और रेमेडीज के साथ कंपेयर किया जाता है जहां ये थोड़ा बहुत कंफ्यूजन भी रहता है कि NATRUM MUR जाएगी या कोई और मेडिसिन जाएगी। तो कंपैरिजन वाली जो मेडिसिन है वो मैं आपको अभी बताती हूँ, उनके कंपैरिजन को हम लोग आने वाली आगे वीडियोस में देखेंगे। NATRUM MUR को कंपेयर किया जाता है इग्नीशिया के साथ। इग्नीशिया और NATRUM MUR बहुत ज़्यादातर सिमिलर है। नेक्स्ट है phosphorus, lilium tig, moschus, pulsatilla and lycopodium. तो this was all about NATRUM MUR. Please Like, share and subscribe our channel. 70% viewers ने अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें ताकि हम इस चैनल को बहुत आगे तक ले जा सके। आप कमेंट्स कीजिए कि आपको कहाँ क्या प्रॉब्लम आ रही है तो हम उस चीज़ को आगे लेकर के आएंगे। Thank you for watching.